अगनिवीर शहीद हुआ, लैंड माइन ब्लास्ट में शहीद हुआ, मैं उसे शहीद कह रहा हूँ, मगर हिंदुस्तान की सरकार उसे शहीद नहीं कहते हैं नरेंद्र मोधी उसे शहीद नहीं कहते हैं कर संसद में विपक्ष नेता ने कई मुद्दों को लेकर हंगामा काटा जिन में से एक मुद्दा अगनीवीर का भी उठा राहूल गादी ने कहा कि मैं अगनीवीर के परिवार से मिला हूँ केंद्र सरकार अगनीवीर को शहीद का दर्जा नहीं देती अगनीवीर यूजेट थ्रो वाले मजदूर हैं मोदी जी इन जवानों को शहीद का दर्जा नहीं देती उन्होंने आगे ये भी कहा कि इन जवानों को महज अच्छे मार ट्रेनिंग मिलती है अगनीवीर की सच्च्वाई आर्मी जानती है हमारी सरकार जब आएगी तो हम इस योजना को हटा देंगे इस पर सदन में खूब शोर शराबा भी हुआ इसके बाद रक्षा मंत्री राजनात सिंग ने क्या कुछ कहा चलिए वो आपको सुना देते हैं तो ये थे अगनीवीर को लेकर पक्ष और विपक्ष के बयान ऐसे में सवाल उठते हैं कि अगनीवीर जवान को आखिर क्या-क्या फायदे मिलते हैं तो चलिए आपको इस वीडियो में हम वही बता देते हैं क्या-क्या लाभ मिलते हैं अगनीवीर यूजना के तहर जान गवाने वाले जवानों को शहीद का दर्जा दिया जाता है रक्षमंत्री ने आज खुद इस बात को दोहराया है इसके अलावा अगनीवीर देश के लिए सर्वोच बलदान देते हैं इसलिए उनका अंदिम संसकार पूरे सेन्य सम्मान के साथ किया जाता है उनके शहीद होने के बाद उनकी परिवार को लाभ मिलते हैं जैसे की कल्यार निधी के तहत बैंक डिफेंस सर्विस एकाउंट बीमा एम्यू के अनुसर परिवार को कुछ राशी मिलेगी बीमा राशी 48 लाख रुपे आईउ महिला कल्यार निधी 30,000 रुपे अंदिम संसकार के खर्चे के लिए राशी 9,000 रुपे ACWF 8,000,000 रुपे अनुग्रह राशी 44,000,000 इसके अलावा परिवार को 4 साल की सैलरी का बचा हुआ पैसा भी मिलता है इसके अतरिक्त राजसरकार भी जवान के परिवार के लिए कुछ राशी देती है हाला कि अगनी वीर को कोई पेंशन नहीं दी जाती वहीं सेवा निधी में सरकार की युगदान और ब्याज के साथ युगदान दिया जाता है पता दे कि डिफेंस सैलरी पैकेज अकाउंट इंशॉरिंस बैंक और भारतिय सेना के EMU पर निर्भर करता है तो आपके अगनी वीर पर क्या है राय हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताओं और ऐसे ही तमाम अपडेट्स और खबरों के लिए जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ